हेलो बच्चों, चलिए आज की क्लास शुरू करें। इसके पहले हमने जो navodaya का टेस्ट लिया था उसमें हमने अनुभव किया कि यह जो प्रश्न है इस प्रश्न को हल करने में काफ़ी बच्चों को दिक्कत हुआ है। तो सबसे पहले इस प्रश्न को हल कर लेते हैं, उसके बाद आज का कॉन्सेप्ट क्या क्या है उसको देखेंगे। बहुत ही अच्छा क्लास होने वाला है। देखिए ये प्रश्न था, इसमें अधिकांश बच्चे गलती किए हैं। सबसे पहले प्रश्नों को समझते हैं। विभिन्न अंकों से बनी पाँच अंकों की सबसे बड़ी व सबसे छोटी संख्या का अंतर है। अब यहाँ पे काफ़ी कन्फ्यूजन आप लोगों को लगा है, लेकिन यहाँ पे कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। देखते हैं क्या है इसमें। यहाँ पर देखिए कहा गया है विभिन्न अंकों से बनी, किससे बनी? विभिन्न अंकों से बनी। यहाँ पर पहले से अंक नहीं दिया गया है, आपको अंक खुद ढूंढना है। यहाँ पहले से यदि अंक दे दिया रहता दो, तीन, पाँच या सात या एक, इस प्रकार से दे दिया रहता, तो इसमें बड़ी से बड़ी संख्या बनाना, छोटी से छोटी संख्या बनाना तो आपको आता है, लेकिन यहाँ पर अंक दिया ही नहीं है, तब कैसे करें? देखिए कॉन्सेप्ट को समझिए। हमारे पास संख्या पद्धति में दस अंक होते हैं, शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ। ये संख्या पद्धति के दस अंक हैं। अब यदि यह कहा जाए कि पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या जो विभिन्न अंकों से बना है, तो जब भी अलग-अलग अंकों से बनी बड़ी संख्या की बात करें, कौन सी बात करें, सबसे बड़ी संख्या की बात करें, तो आप इन अंकों के पीछे से अंक अर्थात बड़े अंकों को लेते जाइए। बड़े अंक कौन कौन से हैं? नौ है, आठ है, सात है, छः, पाँच, चार, तीन, दो, एक, शून्य, इस प्रकार से है। अब यहाँ पर पाँच अंक कहा गए हैं, तो आप इस तरफ से पहला अंक, दूसरा अंक, तीसरा अंक, चौथा अंक, पांचवा अंक, इन पांचों अंकों के प्रयोग करके आपको सबसे बड़ी संख्या बनाना है। ठीक है, आगे और कंफ्यूजन था वो भी क्लियर होगा। देखिए इसमें सबसे बड़ी संख्या बनाना है तो आपको पता है कि सबसे बड़ी संख्या बनाना कैसे बनाते हैं। जो भी अंक दिया गया है, अब हमारे पास कौन कौन से अंक हो गए, पाँच, छः, सात, आठ और नौ, ये अंक हो गए। इसमें आपको सबसे बड़ी संख्या बनाना है तो सबसे पहले देखिए कि इन अंकों में से सबसे बड़ा अंक कौन सा है, नौ है। तो चलिए नौ को हमने यहाँ लिख दिया। उसके बाद बड़ी संख्या कौन है, नौ को हमने यहाँ लिख दिया। अब क्या क्या बचा, इसमें से ये आठ है तो ये आठ लिखे, फिर ये सात, फिर ये छः, ये पाँच। ये जो है पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या बना है जो अलग-अलग अंकों से बनेगा। ठीक है, अगर ये छः अंकों का रहता, अगर ये छः अंकों का रहता तो हम क्या करते हैं, ये एक अंक, दो अंक, तीन अंक, चार अंक, पाँच अंक और छः अंक को लेते हैं। क्लियर है, छः अंक को लेते हैं और उसके प्र-, उसके बाद जो है इस प्रकार से छः अंकों की संख्या बनता। यहाँ पर पाँच अंकों का कहा गया है इसलिए हमने पाँच अंकों का लिया। अब यहीं पे कहा गया है कि सबसे छोटी संख्या विभिन्न अंकों से, तो आपने इसी से सबसे छोटी संख्या बना दिया, वो जो है गलत है।
इसी से नहीं बनाना है। यहाँ पर कहा गया है विभिन्न अंकों से बनी सबसे छोटी संख्या। जब सबसे बड़ी बनाना हो तो आपको इस तरफ से अंकों को लेना है, अर्थात नौ, आठ, सात, छः, पाँच, चार, तीन, इस प्रकार से। लेकिन सबसे छोटी संख्या बनाना है तो आपको शून्य की ओर से लेना है। ये एक अंक, दो अंक, तीन अंक, चार अंक और ये पांच अंक, इन्हें आपको लेना है। कौन कौन सा? शून्य, एक, दो, तीन, चार। इससे आपको छोटी से छोटी संख्या बनाना है। तो जब छोटी से छोटी संख्या बनाते हैं तो आपको पता ही है कि सबसे पहले जो अंक दिया गया है उसमें से सबसे छोटे अंक को पहले लिखते हैं। तो सबसे छोटा अंक कौन सा है? शून्य है, आपने लिख दिया। उसके बाद ये एक, दो, तीन, चार आपने लिख दिया, बिल्कुल सही लिखे। यहाँ पर पाँच अंकों का कहा गया है, पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या हमने पाँच अंकों का लिख दिया। लेकिन आप ध्यान से देखोगे तो शून्य जो है संख्या के इस ओर है, इसलिए यहाँ पर शून्य लिखने का कोई मतलब नहीं हुआ। अब देखोगे तो यह केवल चार अंक की संख्या है, हमको तो बनाना था पाँच अंकों की संख्या, तो कैसे करें? और यहाँ पर शून्य भी नहीं है कहीं भी, शून्य को यहाँ रखते हैं तो क्या हो जाएगा, ये चार अंक की संख्या ही रहेगा। इसलिए क्या करें, जब भी शून्य दिया रहे संख्या बनाने के लिए, यहाँ पर विभिन्न अंकों में हमको शून्य लेना ही है। अगर अलग से भी दे दिया गया तो आपको क्या करना है, शून्य को दूसरे स्थान पर करना है इस ओर से, ठीक है। तो इस प्रकार से ये पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या बनी। अब कहा गया है कि दोनों का अंतर आपको ज्ञात करना है, कर दीजिए अंतर, ठीक है। योग करेगा तो योग कर देना, ठीक है। यहाँ पर अंतर कहा गया तो अंतर करना है। पाँच में से चार कम करेंगे एक आएगा, छः में से तीन कम करेंगे तीन, सात में से दो कम करेंगे पाँच, ये आठ और ये आठ, अट्ठासी हज़ार पाँच सौ इकतीस इसका उत्तर आएगा। यहाँ पर हमने पाँच अंकों का बनाया, ठीक है। ये आपका कॉन्सेप्ट का था। अब परीक्षा में पूछा जा सकता है चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या, तो आप क्या करेंगे, इन चारों को लेंगे और चार अंकों की छोटी संख्या इन चारों को लेंगे, ठीक है। तीन अंकों का पूछा जाएगा तो तीन अंकों को लेंगे, ठीक है। तीन अंकों का पूछा जाएगा तीन अंकों को लेंगे। अगर सात अंकों का कह दिया तो ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ये जो है सबसे बड़ी संख्या के लिए बनेगा, ठीक है। उसके बाद शून्य, एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, यहाँ तक छोटी संख्या के लिए। तो इस प्रकार से एक कॉन्सेप्ट था, ठीक है। अब हम बात करते हैं आज के कॉन्सेप्ट का। ये तो हमारा पिछला वीडियो का जो दिक्कत हुआ था कि उस बच्चों को, उसके आधार पर है। अब हम बात करते हैं आज आपको क्या-क्या सीखना है, ठीक है बच्चों। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। आज आपको बहुत अच्छी चीज़ आपको सीखने को मिलेगा। कुछ कॉन्सेप्ट आप पहले से जानते हैं, लेकिन navodaya में किस प्रकार से इनके प्रश्न पूछा जाता है इसको समझिएगा। parvarti purvavarti sankhya, बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं, लेकिन इससे बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न पूछे जाते हैं, समझिएगा बिल्कुल। यहाँ पर देखिए परवर्ती संख्या, परवर्ती संख्या अर्थात होता है सक्सेसर, ठीक है, successor और पूर्ववर्ती संख्या अर्थात होता है प्रीडिसेसर। ठीक है, इसको इंग्लिश भाषा में, इंग्लिश मीडियम में इस प्रकार से कहा जाता है, इसको सक्सेसर कहा जाता है, इसको प्रीडिसेसर। कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल से है parvarti purvarti का, लेकिन देखिएगा कि प्रश्न किस प्रकार से navodaya में पूछे जाते हैं। देखिए सबसे पहले इसके कॉन्सेप्ट को एक बार और समझते हैं, फिर इसके आगे का बताऊंगा। मान लीजिए यहाँ पर सात कोई संख्या है, सात कोई संख्या है तो सात के ठीक पहले क्या आता है? छः, सात के ठीक बाद आता है आठ। ये तीन अलग अलग संख्या है जिसमें ये बीच की संख्या है, ठीक पहले की संख्या छः है और ठीक बाद की संख्या है आठ। तो ठीक बाद की संख्या को, ठीक बाद की संख्या को इसका परवर्ती संख्या कहेंगे। अर्थात आठ जो है सात का परवर्ती संख्या है। कौन सी संख्या है? परवर्ती संख्या। और उसी प्रकार छः जो है सात का पूर्ववर्ती संख्या है, पूर्ववर्ती संख्या है। ये कॉन्सेप्ट है। अब ध्यान से देखोगे, ये तो छोटा अंक था, छोटी संख्या था, मौखिक बता दोगे, बड़े बड़े रहेंगे तब क्या करेंगे, ध्यान से देखोगे तो ये जो है, ये आठ जो है सात से एक ज़्यादा है, छः जो है सात से एक कम है। अर्थात परवर्ती संख्या ज्ञात करने के लिए आपको दी गई संख्या में से एक जोड़ना पड़ता है। क्लियर है? और पूर्ववर्ती के लिए आपको एक घटाना पड़ेगा। ये कॉन्सेप्ट है। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि navodaya में किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, ध्यान से देखिएगा। चलिए एक प्रश्न पूछ दिया गया navodaya में, मान लीजिए ऐसा प्रश्न पूछा गया। प्रश्न है, ध्यान से देखिएगा, प्रश्न है चार अंकों की, चार अंकों की सबसे, सबसे बड़ी संख्या, सबसे बड़ी संख्या की परवर्ती संख्या होगी, परवर्ती संख्या होगी। अब इसके ऑप्शन को देखिएगा, ऑप्शन किस प्रकार से पूछा जाएगा। ऑप्शन ए है तीन अंकों की, तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या। देखिए ऑप्शन को समझिए, सबसे छोटी संख्या, ये पहला ऑप्शन हुआ। दूसरा ऑप्शन दे दिया ऑप्शन बी, चार अंकों की, चार अंकों की सबसे छोटी संख्या। ठीक है, सबसे छोटी संख्या, ये दूसरा ऑप्शन दे दिया। उसके बाद दे दिया ऑप्शन सी, पांच अंकों की, पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या, ये भी एक ऑप्शन है। ठीक है, ये भी दे दिया। और डी दे दिया पांच अंकों की पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या। ये चार ऑप्शन आपको दे दिया गया। अब बताओ इसका परवर्ती पूर्ववर्ती कैसे ज्ञात करोगे। इसी प्रकार से घुमावदार प्रश्न जो है navodaya में पूछे जाते हैं, तो आपको इस प्रकार से प्रश्नों को हल करने का बिल्कुल अभ्यास करते रहना है, बिल्कुल समझते रहना है, ठीक है। अब बताइए, जो कॉन्सेप्ट आप parvarti purvarti अभी पढ़ रहे थे, बहुत सिंपल समझ रहे थे, अब उसे किस प्रकार से घुमावदार तरीके से इसमें पूछा गया है। तो चलिए इसके उत्तर को कमेंट कीजिए, ठीक है, इसके उत्तर को कमेंट कीजिए, और जिसको समझ में नहीं आ पा रहा है वो भी देखना, और जिसको समझ में आ रहा है वो भी पूरा देखना। बहुत अच्छी चीज़ आपको बताऊंगा। अब जब भी ऐसा प्रश्न पूछा जाए तो कैसे हल करेंगे। हो सकता है यहाँ पे आपको समझ ना आ रहा हो, मैं केवल आपको दिखा रहा हूँ कि इस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है। अभी कॉन्सेप्ट समझाना बचा हुआ है, मैं पूरा कॉन्सेप्ट यहाँ पे बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होती है, ये चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या है। इसका क्या ज्ञात करना है, परवर्ती ज्ञात करना है, अर्थात ठीक बाद की संख्या। क्या करेंगे, एक जोड़ेंगे, एक हम जोड़ेंगे तो ये हो गया शून्य, ये शून्य, ये शून्य और यहाँ पर ये दस, क्योंकि हासिल लेते गए तो इस प्रकार से आया दस हज़ार। अब ये दस हज़ार क्या चीज़ है, ऑप्शन में तो दस हज़ार नहीं दिया है, ऑप्शन में दस हज़ार नहीं दिया है। आप देख सकते हैं तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या दिया है, चार अंकों की सबसे छोटी संख्या दिया है, पांच अंकों की सबसे छोटी दिया है, पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या दी है। ये दस हज़ार क्या चीज़ है, ये जो है पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या है, अर्थात इसका ऑप्शन सी जो है सही उत्तर होगा, है कि नहीं, घुमावदार था कि नहीं था। तो चलिए अब इसका हमने डेमो बताया, इस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है। अब प्रैक्टिस करते हैं, इसका प्रैक्टिस करते हैं। इसका बिल्कुल मैं थ्योरी बताऊंगा आपको, ऐसा चीज़ बताऊंगा जिसको आप देख करके एक बार में समझेंगे। और हमेशा जो है जब भी परीक्षा की तैयारी करनी हो, परीक्षा के पूर्व केवल उस एक पेज को देख लेंगे, ये कॉन्सेप्ट आपका समझ में आ जाएगा। चलिए इसको हम समझने के लिए ती-, तीन प्रकार से ये लाइन खींचते हैं, कॉलम बनाते हैं, ये तीन कॉलम बनाते हैं। आप सभी बच्चे अपने अपने कॉपी में इस प्रकार से कॉलम बना लें, ठीक है, टेबल बना ले, कॉलम बना ले। अब यहाँ पर हम लिख देते हैं संख्या, यहाँ पर लिख देते हैं हम संख्या, और ये हो गया परवर्ती संख्या अर्थात सक्सेसर, और ये हो गया पूर्ववर्ती संख्या, ठीक है, पूर्ववर्ती संख्या। अब मान लीजिए, मान लीजिए हमने कोई संख्या ले लिया, जैसे कि हमने ले लिया 605 एक उदाहरण के तौर पे। तो 605 का परवर्ती क्या होगा, छोटी संख्या है, तुरंत बता दोगे। 605 के बाद आता है 606, आपने लिख दिया, और 605 के पहले आता है 604, तूने आपने तुरंत लिख दिया, ठीक है नहीं। मान लीजिए इसको नहीं लिख पाए, नहीं बता पाए, तब क्या करेंगे, 605 का परवर्ती के लिए क्या करेंगे हम, 605 में 605 में एक को जोड़ेंगे, कितना आ गया, 606 आ गया, ठीक है। और 605 में 605 में एक को घटाएंगे वो हो जाएगा 604। लेकिन इतना सिंपल नहीं पूछा जाता navodaya में। अब आपसे प्रश्न पूछ दिया कि 99 की parvarti sankhya क्या है। प्रश्न पूछ दिया है 99 की parvarti sankhya क्या है, ठीक है। ये आपका 99 है, parvarti sankhya क्या है। अब parvarti sankhya आप ज्ञात करोगे, अर्थात 99 में आपको जोड़ना पड़ेगा कितना, एक। ये मिल गया शून्य, ये मिल गया शून्य, सौ। अब 100 क्या चीज़ है, 99 क्या चीज़ है? 99 जो है दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या है। तो दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या की parvarti sankhya हमको क्या मिला, तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या। जो मैं बताते जा रहा हूं उसको आप लोग लिखते जाइएगा। दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या का parvarti sankhya जो है वो है 100, जो कि तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या है। अब इसका पूर्ववर्ती कितना आएगा, इसमें हम एक घटा देंगे, कितना हो जाएगा, ये अंठानवे हो जाएगा, है ना। तो अंठानवे क्या चीज़ है, अंठानवे जो है दो अंकों की सबसे बड़ी सम संख्या है, दो अंकों की सबसे बड़ी सम संख्या है। क्लियर है? मैं जो शब्द बोल रहा हूं, जो वाक्य बोल, उसको समझना, केवल मैं अंठानवे नहीं कह रहा हूं, यह जो है दो अंकों की सबसे बड़ी सम संख्या है। क्लियर है? अभी मैं सम संख्या के बारे में भी बताऊंगा, तीन कॉन्सेप्ट बताने वाला हूं, वीडियो थोड़ा लंबा होगा लेकिन बहुत बेसिक चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये आपका प्रश्न आ गया। अब मान लीजिए आपके परीक्षा में इस प्रकार से पूछ दिया, 999 का parvarti sankhya और पूर्ववर्ती संख्या बताना है। यदि केवल परवर्ती पूछा जाएगा तो 999 में एक जोड़ोगे कितना आ जाएगा, 1000। क्या आ जाएगा, 1000। तो तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या का parvarti sankhya हुआ चार अंकों की सबसे छोटी संख्या। क्लियर है यहाँ तक? ये तीन अंकों का था, इसका परवर्ती था, इसमें एक जोड़ेंगे तो 1000 मिला, जो कि चार अंकों की सबसे छोटी संख्या है। अब इसकी पूर्ववर्ती संख्या, इसमें हम एक घटाएंगे, एक घटाएंगे तो ये आठ, ये नौ, ये नौ, क्या आया, नौ सौ अंठानवे। तो नौ सौ अंठानवे क्या है, तीन अंकों की सबसे बड़ी सम संख्या है, तीन अंकों की सबसे बड़ी सम संख्या। इन सभी चीजों को आपको लिखना है। अब मान लीजिए इस प्रकार से दे दिया, ये दस हजार दे दिया है। अब दस हजार की परवर्ती बताना है, तो दस हजार में आपको क्या करना पड़ेगा, एक जोड़ोगे, क्या आ जाएगा, ये एक शून्य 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 एक, कितना बार शून्य था, चार बार, यहाँ पे थी, ठीक। तो ये हो जाएगा दस हजार एक। दस हजार एक क्या चीज़ है, यह जो है पांच अंकों की सबसे छोटी विषम संख्या है, है ना, पांच अंकों की सबसे छोटी विषम संख्या है। और इसकी पूर्ववर्ती क्या हो जाएगा, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। इसमें एक को घटा दो, एक को घटा दो, क्या आ जाएगा? नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। ये नौ हो जाएगा, ये नौ हो जाएगा, ये नौ हो जाएगा, ये कट जाएगा। तो ये नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे क्या है? चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब आपके पास कई प्रकार के प्रश्न परवर्ती पूर्ववर्ती से संबंधित प्रश्न में पूछे जाएंगे परीक्षा में, आप इसके लिए तैयार हो गए हैं। कोई दिक्कत हुआ है तो वीडियो को शुरू से देखो, क्लियर हो जाएगा। अब हम बात करते हैं एक नए कॉन्सेप्ट पर, ठीक है। इतना आपको समझ में आया। अब एक नए कॉन्सेप्ट पर बात करते हैं। चलिए एक कहानी आपको बताऊंगा, या छोटा सा घटना है, ठीक है। उसके बाद गणित का एक बेहतरीन कॉन्सेप्ट आप समझेंगे। यह एक पेड़ है और यहाँ पर कुछ बच्चों द्वारा रेस का आयोजन किया जाता है, जिसमें मान लीजिए ये वेदांश है, वी अर्थात वेदांश, ए अर्थात अंश है, ये देवांश है और ये स्नेहा है। ये चार बच्चे हैं और चार बच्चों द्वारा रेस लगाया जाता है कि कौन पहले उसको टच करेगा। जो पहले उसको टच करते हैं वो जीत गया। कुछ देर के बाद देखते हैं ये सभी दौड़ना शुरू कर दिए। उसके बाद देखते हैं डी यहाँ पर है, देवांश यहाँ पर है, तो अंश यहाँ पर है और स्नेहा यहाँ पर है, तो वेदांश जो है यहाँ पर है। इतना दूर ये पहुँच गए हैं दौड़ते दौड़ते, ठीक है। यहाँ से सब दौड़ना शुरू किए, कुछ देर बाद यहाँ पहुँच गए। अब यहाँ से हम देखें, आपसे कुछ पूछूं तो ये वेदांश जो है कौन से नंबर पे आ सकता है दौड़ते दौड़ते? यहाँ पर देख, इस स्थिति में देखा जाए तो अभी ये पहला है, ये दूसरे स्थान पर है, दूसरा है, ठीक है, ये दूसरे स्थान पर है। उसके बाद ये है तीसरा स्थान पर, समझिएगा ना, बहुत अच्छा चीज़ बता रहा हूँ। और उसके बाद ये चौथा है, ठीक है, यही बोलोगे आप। मैं यदि पूछूंगा कि पहला कौन है तो आपके दिमाग में आएगा तो आप तुरंत बोलोगे वेदांश, दूसरा स्नेहा, तीसरा अंश और चौथा देवांश। चलिए एक काम करते हैं, यहाँ लिख देते हैं पहला कौन आ रहा है अभी की स्थिति में, पहला है वेदांश, दूसरा कौन आ रहा है, दूसरा है वह है स्नेहा, तीसरा जो है वो है अंश और चौथा जो है इसका नाम क्या है, देवांश। अब कुछ समय बाद हमने देखा कि ये जो देवांश है बहुत जोर लगाया दौड़ते दौड़ते और इसको पीछे छोड़ दिया। अब जो है दौड़ते हुए आपने देखा कि यहाँ पर देवांश पहुँच गया, यहाँ पर अंश आ गया दौड़ते हुए, और उसी प्रकार इसने भी प्रयास किया और ये वेदांश पीछे छूट रहा है, यहाँ पर स्नेहा आ रहे हैं दौड़ते दौड़ते, ठीक है, आगे बढ़ रहे हैं।
अब स्थिति देखो, यहाँ पर देखो स्थिति, अब पहला कौन हो गया है? पहला हो गया स्नेहा, दूसरा हो गया वेदांश, तीसरा देवांश और चौथा अंश। हुआ कि नहीं हुआ, है ना? हमने उसके बाद और अनुभव किया, ये रेस चलते रहा, लंबा रेस था, चलते रहा, इसने और जोर लगाया और ये इस बार इतना जोर लगाया कि सीधे जो है यहाँ पर पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं, यहाँ पर पहुँच रहे हैं, यहाँ पर ये जो है यहाँ पर आ गया, कौन था? ये स्नेहा आ गया और यहाँ पर देवांश, देवांश के जगह आ गए यहाँ पर वेदांश, ठीक है, ये स्नेहा। अब यदि इस प्रकार से लिखा जाए तो पहले स्थान पर अब देवांश आ रहे हैं, यहाँ पर स्नेहा आ रहे हैं और यहाँ पर देख सकते हैं तीसरे में वेदांश है और ये चौथे में अंश है। ये छोटा सा घटना है, ऐसे आप लोग समझते। अब मैं पूछता हूँ आपसे कि पहले बार में पहला कौन था? वेदांश था। अब कुछ समय बाद वेदांश कहाँ पहुँच गया? दूसरे स्थान पर। पहले पहला में था, यहाँ दूसरा था, यहाँ पर तीसरा में। अब जब वेदांश यहाँ पर था तो इसका नाम क्या होगा? इसका नाम वेदांश ही रहेगा ना भाई, पहले स्थान पर है तो इसका वेदांश को वेदांश ही बोलेंगे कि कुछ और बोलेंगे? कुछ और बोलेंगे क्या? नहीं बोलेंगे, ये वेदांश वेदांश ही है। यहाँ पर इसको वेदांश ही बोलेंगे कि शतांश बोल देंगे? नहीं बोलेंगे। श्रेयांश बोलेंगे क्या? नहीं बोलेंगे। इसका नाम बदलेगा क्या? इसका नाम नहीं बदल रहा है, ये जो है यहाँ पर वेदांश ही है। और उसी प्रकार वेदांश यहाँ पर भी वेदांश, लेकिन यहाँ पर ये दूसरा हो गया, यहाँ पर ये तीसरा हो गया। जो तो जो दूसरा और तीसरा हो रहा है, पहला दूसरा तीसरा, वो क्या चीज़ है, क्या बदल रहा है? वेदांश का स्थान बदल रहा है, स्थान बदल रहा है। कभी पहला था, कभी दूसरा था, कभी तीसरा था, लेकिन नाम बदल रहे हैं क्या? नाम बदल रहे हैं क्या? इसका नाम वही है ना भी कि नाम बदल रहा है कि अलग अलग जगह पे वेदांश का नाम अलग अलग हो गया। हो जाता है कि आप भी कक्षा में बैठते हैं, पहले नंबर में एक आध दिन बैठ के क्लास में आपका नाम जैसे अजय है तो पहले नंबर में तब भी आपको अजय ही बोलेंगे ना, लास्ट में बैठेंगे तो भी अजय बोलेंगे। लेकिन क्या होगा, जब पहले में बैठोगे तो पहले स्थान पर बैठे हो, सातवें में बैठे हो तो सातवें में स्थान है बोले, अर्थात पहला, सातवां, दसवां ऐसे बोलते हैं, है कि नहीं? तो जो पहला, सातवां, दसवां है वो क्या चीज़ है? स्थान का नाम है। जो आपका नाम है वो क्या है? नहीं बदलता ये ना। अब इसको गणित में हम किस प्रकार से पढ़ें, गणित में हम क्या पढ़ें इसको, इसको इतना सारा लंबा चौड़ा आपको क्या बताया? देखिए गणित में हमने आपको इतना लंबा चौड़ा क्यों बताया? जैसे कि ये हम जानते हैं ये सभी क्या है, हमारे संख्या पद्धति के अंक हैं। तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये हमारी संख्या पद्धति के दस अंक हैं। और इसको जो हम बोलते हैं, ये शून्य, ये एक, ये दो, ये तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये सभी इसके क्या है, नाम है।
सभी इसके नाम हैं और ये कहीं पर भी रहे, यदि हम इसके नाम से बोलते हैं तो ये जो है, ये जो है उतना ही रहेगा जितना लिखा है। दो है तो दो ही बोलेंगे। तो इस नाम को ही गणित के भाषा में कहा जाता है ankit maan. क्या वो कहा जाता है? ankit maan, जिसे जाति मान भी कहते हैं और इंग्लिश में कहा जाता है face value. क्या कहा जाता है? face value इंग्लिश में कहा जाता है। ठीक है, समझ आया यहाँ तक? अब यहाँ पर देख सकते हैं, यदि मैं कोई संख्या लिख दूं इससे मिलाकर, जैसे मैं इतने को मिलाकर एक संख्या लिख दिया दो तीन चार पाँच, हमने एक संख्या लिख दिया दो हज़ार तीन सौ पैंतालीस, दो हज़ार तीन सौ पैंतालीस हमने लिख दिया। तो यहाँ पर यदि मैं तीन की बात करूं तो ये तीन उसका नाम है, तो तीन इसका क्या होगा? ankit maan होगा। ankit maan इसका तीन ही होगा, ankit maan इसका तीन ही होगा, न ज़्यादा न कम, तीन का तीन रहेगा। लेकिन ये किस स्थान पर है? इकाई, दहाई, सैकड़ा, ये सैकड़ा के स्थान पर है। तो स्थान के आधार पर इसका जो मान है वो हो गया तीन सौ, क्योंकि ये तीन सैकड़ा अर्थात तीन सौ, तो इसी को कहा जाता है sthaniya maan, अर्थात अंकों के स्थानीय के आधार पर, स्थान के आधार पर हम जो मान लिखते हैं वो उसका sthaniya maan है। क्लियर है? यहाँ पर चार का ankit maan चार ही रहेगा, लेकिन चार कहाँ पर है? चार है दहाई पर, है ना, चार है दहाई पर, तो चार का sthaniya maan हो जाएगा चालीस। पाँच का हो जाएगा इकाई है तो पाँच का पाँच रहेगा। दो कहाँ पर है? हजार में है, तो इसको कितना पढ़ेंगे? इसको पढ़ेंगे दो हजार। ठीक है, तो दो हजार जो है इस दो का sthaniya मान है। कौन सा मान है? sthaniya मान। जैसे इसका स्थान बदल रहा है, है ना, उसी प्रकार अब दो को मान लीजिए हम यहाँ पर रख दिए, दो को मान लीजिए हम यहाँ पर रख दिए इस तरफ, दो कहाँ आ गए? इकाई में। तो अब इसका sthaniya मान कितना हो जाएगा? दो ही रहेगा, क्योंकि इसकी वैल्यू अब दो है। यदि इसी को यहाँ पर रख दें तो इकाई दहाई सैकड़ा दो सौ हो जाएगा, अर्थात इस स्थान के आधार पर इसका मान बदल रहा है, कभी दो हो रहा है, कभी दो हज़ार हो रहा है, कभी दो सौ हो रहा है। तो ये इसका sthaniya मान हुआ, लेकिन दो को हमेशा दो ही बोलेंगे उसके नाम से, तो ये जो है इसका ankit maan है। अब Navodaya में किस प्रकार से प्रश्न आते हैं? इतना सिंपल प्रश्न तो Navodaya में नहीं पूछा जाता है ना भाई। अब आपको समझना है कि और सरल इसको परीक्षा में, Navodaya परीक्षा में इस प्रकार से कौन से प्रश्न पूछे जाते हैं। चलिए मैं एक चार्ट बनाता हूँ।
तो navodaya में जो है इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। कोई एक संख्या दे दिया रहता है, जैसे कि यहाँ पर एक संख्या है, कौन कितनी संख्या ये सात लाख पैंसठ हजार पाँच सौ अंठानवे। तो सात लाख पैंसठ हजार पाँच सौ अंठानवे में दो के स्थानीय मान व ankit maan का अंतर है। ये एक प्रकार से प्रश्न हो गया। अब इसको हल करना है, तो हल करना है तो देखो इसमें दो के स्थानीय मान कितना है, कहाँ पर है दो, इकाई दहाई सैकड़ा हजार, हजार के स्थान पर है, तो ये हुआ दो के स्थानीय मान दो हजार। यहाँ पर है अर्थात दो हजार बोलेंगे ना भाई इसको, तो ये दो हजार है। अब इसका ankit maan क्या होगा, ankit maan होगा दो, और इसको आपको क्या करना है, घटाना है। इसको घटा दीजिए, ये हो जाएगा आठ, ये नौ, ये नौ और ये एक, एक हजार नौ सौ अंठानवे। ये इसी प्रकार से प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं। अब यहाँ पर अंतर पूछा गया है, कभी-कभी आपको जोड़ने के लिए कहा जाएगा, जैसे कि इस संख्या में दो के स्थानीय मान और ankit maan का योग है, तो जब योग पूछा जाएगा तो आपको यहाँ से जोड़ना है, ठीक है, जोड़ना है, निकल जाएगा इस प्रकार से दो हज़ार दो, ठीक है। अब कभी-कभी आपको इस प्रकार से इसका गुणा भी पूछ दिया जाएगा। तो मैं कंप्लीट चार्ट आपको बता रहा हूँ, एक चार्ट बना रहे हैं यहाँ पे, वो जो चार्ट है आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होगा। चलिए उसको आप सभी कॉपी में बनाते जाइए, इसी संख्या के आधार पे बनाते हैं। चलिए ये हमारे पास एक संख्या बना है, तो इसे हम आपके समझने के लिए हम यहाँ पर इस प्रकार से एक चार्ट बना रहे हैं। चार्ट से समझना बहुत आसान हो जाता है, ठीक है, चार्ट से समझना बहुत आसान हो जाता है, इसको समझिएगा। अब ये चलिए, ठीक है, अब यहाँ पर अंक को लिखते हैं, ये अंक है और ये जो है ankit maan, सॉरी यहाँ पर स्थानीय मान, स्थानीय मान, ठीक है, स्थानीय मान, यहाँ पर ankit maan, ठीक है, ankit maan. अब यहाँ पर देखो ये मान लिख दिए। अब यहाँ पर देखो ये जो संख्या है हम एक एक करके समझने का प्रयास करते हैं। पहले चले बात कर लेते हैं आठ का, तो यहाँ पर हमने लिख दिया आठ। अब आठ जो है इकाई के स्थान पर है, तो इसका स्थानीय मान क्या होगा, आठ ही होगा। क्या होगा, आठ ही होगा, है ना भाई। और इसका ankit maan भी कितना होगा, इसका नाम आठ ही है, है कि नहीं। नौ की बात करें, ये नौ, नौ कहाँ पर है, नौ है दहाई के स्थान पर, तो इसका स्थानीय मान कितना हो जाएगा, इकाई दहाई अर्थात नौ दहाई का नब्बे, ये नब्बे हुआ, और इसका ankit maan कितना होगा, नौ। क्लियर है। अब उसके बाद यहाँ पर देखिए पाँच है, पाँच कहाँ पर है, सैकड़ा पर है, तो पाँच सौ, और इसका ankit maan कितना होगा, पाँच ही होगा। इसी प्रकार से आपको बाकी बनाना है। अब देखिए परीक्षा में पूछा जाएगा, मान लीजिए आठ के स्थानीय मान व ankit maan का योग बताओ, तो यहाँ पर हम देते हैं योग।
तो देखिए आपको ankit maan aur sthaniya maan को जोड़ना है, इकाई में था तो आठ और आठ यहाँ पर हो जाएगा सोलह। ठीक है, अब मान लीजिए यह पूछ दिया गया कि sthaniya maan व ankit maan का अंतर बताओ। तो चलिए यहाँ पर हम आपको समझ के लिए बना रहे हैं अंतर। तो आठ और आठ को घटाओगे कितना मिलेगा, शून्य। कितना मिलेगा, शून्य। अब मान लीजिए गुणनफल पूछ दिया गया है ना, ऐसे गुणनफल अभी तक पूछा नहीं गया है, लेकिन पूछा जा सकता है, हमें हर प्रकार की स्थिति के लिए तैयार रहना चाहिए। अब गुणनफल पूछ दिया अर्थात आठ गुणा आठ चौंसठ, और यदि भागफल पूछ दिया गया, भागफल पूछ दिया गया तो आठ में आठ को भाग करोगे, है कि नहीं भाई, या आठ से आठ को भाग करोगे तो यहाँ पर ये हो जाएगा आठ एकम आठ, ये आया एक। ठीक है, ये आया एक। चलिए और प्रैक्टिस करते हैं, इस पर बात करते हैं। ये तो बहुत सिंपल था। यहाँ पर देखिए अब इसका sthaniya maan नौ का है नब्बे और ankit maan है नौ। अब यहाँ पर इसका योग कहा जाए तो देखिए नब्बे में आपको नौ जोड़ना है, नब्बे में नौ जोड़ दिए कितना आएगा निन्यानवे, यहाँ पर हमने निन्यानवे लिख दिए। अब यहाँ पर अंतर कहा गया है, अंतर कर दीजिए कितना आएगा, ये एक आठ इक्यासी। अब गुणनफल कहा जाएगा तो आपको इसको गुणा करना है, गुणा करने तो कितना आएगा, ये शून्य आखिरी में आएगा ही आएगा, नौ नियम इक्यासी, कितना हो गया आठ सौ दस, कितना हो गया आठ सौ दस। अब उसके बाद भागफल कहा गया तो आपको क्या करना है, नब्बे को भाग करना है नौ से, तो ये नब्बे, ये नौ, नौ धाम नब्बे, कितना आया दस आया। ठीक है, अब देखिए इसको समझते हैं। पाँच सौ है, किसका sthaniya maan पाँच का, ankit maan है पाँच, दोनों का योग कितना हो जाएगा पाँच सौ पाँच। ठीक है, अंतर कितना हो जाएगा, घटाओ चार सौ पंचानवे, गुणा कितना हो जाएगा दो शून्य आखिरी उत्तर में आएगा और पाँचे में पच्चीस, ये हो गया पच्चीस। और भागफल आप देख सकते हैं पाँच सौ को पाँच से भाग करो, पाँच सौ वन पाँच सौ, अर्थात पाँच के पहाड़ हम सौ बार पढ़ते हैं, पाँच सौ होता है। तो इस प्रकार से ankit maan aur sthaniya maan इसका जो है आपको कंप्लीट अभ्यास करना है। और यदि जो विद्यार्थी इस चार्ट का अभ्यास कर लिए वो Navodaya के लिए पूरी तरह तैयार है इस चैप्टर के लिए। ठीक है, तो बाकी जो अंक है दो छः सात ये आपके होमवर्क के लिए है, आप जो है इसको हल करेंगे। ठीक है, चलिए अब एक और नए कॉन्सेप्ट पर बात करते हैं। दो कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ, अब एक आखिरी कॉन्सेप्ट है इस वीडियो का।
अब अगला कॉन्सेप्ट देख सकते हैं, सम विषम संख्या पर है। बहुत ही सिंपल लग रहा होगा आपको, लेकिन देखेंगे कि सम विषम संख्या से संबंधित किस प्रकार के प्रश्न जो है navodaya में पूछे जाते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पर आप समझेंगे सबसे पहले सम संख्या विषम संख्या क्या है आप जानते हैं। पांचवी अगर कक्षा पढ़ रहे हैं तो आपको इसके बारे में जानकारी है, फिर भी आपको बहुत ही सिंपल तरीके से बता रहा हूँ। यदि आप कक्षा दूसरी में पढ़ते रहते तो अलग तरीके से मैं बताता। ये कक्षा पांचवी वाले के लिए तो हम इतना अनुभव है कि पांचवी वाले बच्चे को सम संख्या विषम संख्या क्या होता है, उसकी पहचान कैसे किया जाता है, इसके बारे में जानकारी होता है। चाहे छोटा सा इसके बारे में बता दें। देखिए यहाँ इसके नाम से स्पष्ट है सम। सम आप देख सकते हैं दो अक्षर से बना है, है ना, बहुत शॉर्टकट तरीके से बता रहा हूँ। दो अक्षर से बना है तो ऐसी संख्याएं जैसे कि यहाँ पर 16 हो गया, 17 हो गया, 18 हो गया, 19 हो गया, इन सबको ध्यान से देखोगे तो ऐसी संख्या जिसको हम दो समान भागों में बांट सकते हैं या जिसकी दो दो की जोड़ी बना सकते हैं। कौन कौन सा है? ये 16, ये 18, 17 को तो हम बराबर दो भागों में नहीं बांट सकते, है ना, 19 को नहीं बांट सकते, लेकिन इसको 8 8 9 9 बांट सकते हैं या दो दो की जोड़ी बना सकते हैं, है कि नहीं। तो जिसकी जोड़ी बनेगी, दो दो की जोड़ी बनती है, वो होता है सम संख्या। इसकी पहचान क्या है? जैसे कि आपके पास ये इस प्रकार से संख्या है, ठीक है, ये इस प्रकार से संख्या है, ये इतना बड़ा संख्या दे दिया। अब इससे पूछा जा रहा है कि क्या ये सम संख्या है, क्या ये सम संख्या है? तो सबसे पहले आपको करना है इसके इकाई को देखना है। इकाई की यदि जोड़ी बनती है, इकाई को यदि हम दो बराबर भागों में बांट सकते हैं तो ये सम संख्या होगा, नहीं बांट सकते हैं तो विषम संख्या होगा। आप देख रहे हैं जो हमने उदाहरण लिया है वो जो है उसको हम दो बराबर भागों में नहीं बांट सकते या दो दो की जोड़ी नहीं बना सकते, तो ये विषम संख्या है, ये विषम संख्या की परिभाषा है। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि सम संख्या विषम संख्या से संबंधित किस प्रकार से प्रश्न जो है navodaya में पूछे जाते हैं। विषम संख्या समझ गए ना भाई, जिसकी जोड़ी नहीं बनेगी वो विषम संख्या है। इसके इकाई में 0, 2, 4, 6 और 8 रहते हैं। इसके इकाई में 1, 3, 5, 7, 9 रहते हैं। जैसे कि ये खुद एक विषम संख्या है, है ना भाई, 11, 13, 15, 17, 19, ये सभी विषम संख्या है। अब हम बात करते हैं कि किस प्रकार से प्रश्न navodaya में पूछे जाते हैं। ठीक है, आपने अभी संख्या बनाना सीखा। अब यहाँ पर एक प्रश्न दे दिया गया कि 7, 4, 1, 2, 0, उसके बाद 3, ये एक संख्या के लिए अंक है। कितने अंकों की संख्या बनेगी? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 अंकों की संख्या का लिस्ट है। और इसमें यह कहा गया है कि आपको इस संख्या से, इस संख्या से सबसे, सबसे छोटी, सबसे छोटी विषम संख्या बनाना है। ठीक है, सबसे छोटी विषम संख्या बनाना है इन अंकों का प्रयोग करके।
तो देखिए, आपको बता दें, जब भी ऐसे प्रश्न आते हैं, ये प्रश्न जो है परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो यहाँ पर सबसे छोटी विषम संख्या कहाँ है? तो सबसे पहले आपको तय करना है कि इस अंक के माध्यम से इन सभी अंकों के प्रयोग करके हमें सबसे पहले सबसे छोटी संख्या बनाना है। उसके बाद देखेंगे कि जो संख्या बनाई है वो सम है कि विषम है। तो चलिए, हमने अभी बताया था शुरुआत में ही सबसे छोटी संख्या इससे बनाना है। तो इसमें हम देखेंगे कि सबसे छोटा अंक कौन सा है, कौन सा है? शून्य है। उसके बाद एक है, फिर दो है, फिर चार है, है ना, दो के बाद तीन है, फिर चार है, फिर सात है। ये छः अंक है, छः अंक यहाँ पर लिख दिए। यहाँ पर शून्य पहले आ गया, हमने शुरुआत बताया था जब भी शून्य सामने आ जाए उसको दूसरे स्थान पर करना है। तो ये हुआ सबसे छोटी संख्या बना है, सबसे छोटी संख्या बना है। अब यहाँ पर, अब यहाँ पर देख सकते हैं कि ये संख्या विषम है कि सम है। ये संख्या पहले से यहाँ पर विषम है, तो इसमें कुछ बदलने की जरूरत नहीं है। मान लीजिए इसी को कहा जाता है सबसे छोटी सम संख्या, सबसे छोटी सम संख्या कह देते हैं। ये हमने तैयार किया। अब इसमें आपको सबसे छोटी संख्या, छोटी सम संख्या बनाना है। तो आप देख रहे हैं ये जो संख्या अभी बनाए हैं वो सम संख्या नहीं है, सम संख्या नहीं है, इसे हमको सम संख्या बनाना है। तो कैसे बनाएंगे? इन्हीं अंकों का प्रयोग करना है। आप इस तरफ से जाते जाएंगे, इस तरफ से ऐसे बढ़ते जाएंगे, ऐसे। ये सात है, ये भी सम अंक है। उसके बाद और आगे जाएंगे, यहाँ पर चार है जो कि एक सम अंक है। सम अंक जैसे हमको मिलता है, हम जो है सब उसको सबसे आखिरी में रख देंगे, इसको उठा करके सबसे आखिरी में रख देंगे, बन जाएगा। इसको आगे सरकाते हैं, ये सात चार। तो ये जो बना है सबसे छोटी सम संख्या बना है। क्या बना है ये? सबसे छोटी सम संख्या, इन अंकों के प्रयोग से। अब इसी को कह दिया सबसे बड़ी, कह दिया सबसे बड़ी सम संख्या कह दिया, सबसे बड़ी सम संख्या। तो यहां पर जो संख्या लिखा गया है उसे सबसे पहले सबसे बड़ी संख्या बनाते हैं। क्या आएगा? सात, उसके बाद चार, तीन, दो, एक, शून्य। यहाँ पर देख सकते हैं ये सबसे बड़े संख्या बन गया और आखिरी में शून्य है जो कि सम अंक है। सॉरी, शून्य अकेले सम अंक नहीं होता ना, आखिरी में शून्य हो तो सम अंक होगा, सम संख्या होगा, इसकी पहचान है। अकेले शून्य को नहीं बोलेंगे सम संख्या है, विषम संख्या नहीं बोलेंगे, अकेले नहीं होता। ये जब किसी संख्या के अंत में लगता है तब उसके लिए सम संख्या बनाता है। तो ये पूरा जो संख्या है वो जो है सम संख्या है। तो ये ऑलरेडी सबसे बड़ी सम संख्या है। अब मान लीजिए इसी को कह देता सबसे बड़ी, सबसे बड़ी विषम संख्या, सबसे बड़ी विषम संख्या है कि नहीं। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है सम बन रहा है, इसको विषम बनाना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ से धीरे धीरे इस तरफ आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर शून्य है, ये एक आ गया, एक विषम अंक है, तो हम इसको आखिरी में ले जाएंगे, इसको आखिरी में ले जाएंगे, बन गया, बन गया। ये जो है इन अंकों से बनी सबसे बड़ी विषम संख्या है। तो सम और विषम के संबंध में और भी बहुत कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं। ये क्लास काफ़ी लंबा हो चुका है तो यहाँ पे क्लोज करते हैं, अगले वीडियो में इसके बारे में बताएंगे, अगले क्लास में बताएंगे। तो अब हम बात करते हैं कि आप हमारी क्लास को किस प्रकार से ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए, हम रेगुलर जो है टीचमेंट ऐप पर विद्यार्थियों का क्लास ले रहे हैं navodaya का, जो ज्वाइन करना चाहते हैं वहाँ के ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब में भी वीडियो डालेंगे, यूट्यूब में, यूट्यूब में जो है हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो लेकर आएंगे। जुड़े रहिए Ujjwal lakshya यूट्यूब चैनल से। आपके अपने दोस्त नारायण देवांगन के साथ। नमस्कार।